नमस्कार चटपटी बेंजर में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं खस्ता कचवरी बनाने के लिए इन सब चीजों के आवसकता होगी तो मैंने लिया है 200 ग्राम आटा मेल्ट किया हुआ घी नमक स्वाद के नुसर डालेंगे मंगरेला अजवाइन और खाने वला सोडा चुटकी भाद और रिफाइंड वयल बनने के लिए पानी आवसकता के नुसर तो सबसे प इसमें मेल्ट किया हुआ घी डालेंगे तरपार्च अमस डालेंगे नमक स्वाद के नुसर डालेंगे तो खाने वाला सोडा डालेंगे आधी चाटी चमाच मंगरेला अजवाइन अब इसे अच्छी तरह से निक्स कर लेंगे अब इसमें पानी डाल के विधेंगे अब इसमें पानी डाल के विधेंगे इसका आटा सक थी गुत्यांगे पानी साधानी से डालेंगे गिला में यहाना चाहिए अब इसे 10-15 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे 15 मिनट हो गया है आटा सेट हो गया है इसे थरा सा और मसल लेंगे कि अब इसे दो बावबो में डिवाइट करके लोई तोर लेंगे अब चोटे चोटे लोई को तोरेंगे चोटे चोटे तुक्रों में लोई को तोर लिये हैं अब इस तरह से बॉल की तरह इसे बना लेंगे सारे लोई का गोला बना लिये हैं अब इसे बैल लेंगे सुखी आटा में लगा के इसे बिलेंगे सुखी आटा या तेल लगा के भी बन सकते हैं इसी तरह से सारे लोई को बेल लेंगे सारे लोई को बेल के तयार कर लिये हैं अब इसे तर लेंगे तेल गरम हो गए हैं अब इसमें कचोरी को डालेंगे एक वर में इतना आ सकते हैं अब इसे डूसरी सेट अब बैलेंगे आटेर कर ऊपर आगे हैं अब इसे दूसरी साइट देंगे हर आ बें गरें ले करता फॉज्स बारी à मैं करें लोग हिसे इस हम अधर टी जुज़र बडनाया मैं इश्कत्री शज़दी हो मंतों आपको है इसे बारी बारी से दोनों साइब लटके पकाएंगे अब इसे निकाल लेंगे उस दर रखेंगे एक्स्टा तर निकल जाएगा अब इसे निकाल लेंगे बाकी बचे हुए कचोरी को भी टालेंगे अब इसे दूसरी साइब लेंगे इसे गोल्डन ब्राउन होंगे तक तर लेंगे अब इसे निकाल लेंगे अब इसे बाकी बचे हुए कचोरी को भी डालेंगे अब इसे बाकी बचे हुए कचोरी को भी डालेंगे गर्मा गर्म खसता कचोरी बन के तयार है इसे हल्वा के साथ सर्व करेंगे और आप एकवा ट्राइ करके जरूर देखें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भरने झाले उन्ना झालेंगे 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 यदके जररण आपिए झालेंगे